नमस्कार आपका अक्षता क्लासिस में श्वागत है आज हम रामधारी खंड एक की प्रतिलेखन संख्या साथ की डिक्टेशन करेंगे जिसकी स्पीड शौव शब्द प्रतिमिनट होगी आपकी डिक्टेशन अगले पांच सेकेंड में सुरू होगी फाइफ फोर थ्री टू इस्टाड अध्यच महोदे दस्वी पंचवर्सिय योजना पर विचार करते समय सदन के दोनों पक्षों के सदस्यों ने जो महत को प्रश्न उठाए हैं उन पर विचार किया जाना बहुत आवश्यक है अध्यच महोदे नोवी पंचवर्सिय योजना का अब अन्तिम वर्स चल रहा है और इस योजना के अंदर जो चीजें कही गई हैं ऐसा लगता है कि उसके अंदर परिवर्तन करना कठिन हैं बदला भी नहीं जा सकता अध्यच महोदे कुछ चीजें की जा सकती हैं उसके अंदर आज भी कुल कितना खर्च है यह तै नहीं किया गया केवल कटोती ही निश्चित की गई है सुरू में मैं यह कहना चाहता हूँ कि यहां पर कुछ सदस्यों ने जो यह प्रश्न उठाया था कि इस पंचवर्शिय योजना का आसे कुछ सरकारी पच्च से भी बताया है इसके अंदर कमिया है और बहुत सी कमिया है जिनके उपर मैं यहां कुछ दोसारोपन नहीं करना चाहता हूँ मैं चाहता भी हूँ कि इस तरह से प्रश्न ना उठाये जाए तो जादा अच्छा है यहां योजना सरकार ने बनाई है यहां योजना मंत्री मंडल ने पहले बनाई और अनुमोदन होने के बाद भी इसमें कुछ कमिया रहे गई है तो यह कमी रहने का दोस किस के उपर है मैं समस्ता हूँ सदन के सभी सदस्य इसको जानते हैं बहुत से लोगों ने दिली के प्रशन उठाएं जो दिली के साथ अन्याय किया गया है तो मैं समस्ता हूँ इस बारे में सब आवाज उठाएं इस बात की आज जादा जरूरत है मैं यह कहना चाहता हूँ भारत सरकार से या जिन्हों ने ये सारी योजनाय बनाई उन्होंने वास्तों में यहां के साथ बड़ा बुरा किया यहां के साथ अन्याय किया क्योंकि उन्होंने इस पंचवर्सी योजना को बनाते समय ध्यान नहीं दिया कि क्या योजना बना रहे हैं गलत बना रहे हैं या सही बना रहे हैं इन से क्या लाब हानी होगा इन सब बातों पर उन्होंने विचार नहीं किया तो मैं समस्ता हूँ ऐसी प्रिस्थितियों के अंदर यह बात ठीक नहीं है ऐसी दसा में यहां पर पांच वर्सों में आने वाली योजनाय बेकार बन कर रहे जाएंगी जो कटोती निश्चित की गई है उसको समाप्त करना चाहिए ताकि दिल्ली को हम अंतराश्टिय इस्तर का एक आदर्स नगर बना सके यह बहुत ही आवश्यक है यदि हम इस इस्थान की उन्नती चाहते हैं इसलिए अब मैं अपना कथन इन सब्दों के साथ ही समाप्त करता हूँ कि टिशन समाप्त हो गई है थेंक यू